होम टूर वाला इंटरेस्ट तो बना रहता है हर किसी के मन में कि उसका घर अंदर से कैसा होगा, क्या होगा। और ये है मलखुनी, तो ये रिंगाल से बनी रहती है। और यहाँ से देखिए पूरा मतलब दीवार नीचे ढहने को हो रही है।
ये क्या है?
ये कैमरा है वो। तो जैसे सुबह सुबह बाहर आए तो आज बाहर देखिए बारिश लगी हुई है। कल तक मौसम काफ़ी सही था तो स्कूली बच्चों की छुट्टियां थी। आज मौसम गड़बड़ हो गया तो आज फिर से स्कूल खुल गई। शायद हो सकता है छुट्टी पड़ जाए फिर से दोबारा। ऐसा कुछ है भाई, आजकल मौसम पता ही नहीं चलता है। बाकी इन गमलों में पानी आता रहे तो हमने एक खोले में रख दिए हैं, इनमें नेचुरल वाटर अब पड़ता रहेगा। सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मेरा नाम है alok rana और स्वागत है आप सभी का देवभूमि उत्तराखंड के इन खूबसूरत बरसते हुए पहाड़ों से। अभी सुबह करीब सवा सात हो रहे हैं और आज के दिन की शुरुआत भी हो चुकी है। और आज देखिए मदमहेश्वर वैली की ओर हेलीकॉप्टर जा रहा है। इतना नज़दीक तो यहाँ कभी नहीं दिखाई देता है, बहुत ही कम दिखाई देता है ऐसे। और यहाँ के सारे पक्षियों में एक हड़बड़ाहट सी मच गई है कि यहाँ क्या आ गया है। और जो हेलीकॉप्टर है वो ठीक सामने रांसी गांव के पास से घूम गया है। अब केदार घाटी वालों के लिए तो हेलीकॉप्टर आम बात है, पर मदमहेश्वर वैली में ना थोड़ा कम आते हैं हेलीकॉप्टर, इसलिए जितने भी छोटे बच्चे ना सब देखने के लिए बाहर आ जाते हैं। हम भी आते हैं ऐसे ही बाहर। बाहर बारिश बंद होने का नाम नहीं ले रही है और माँ को ना यहाँ पे जो एक घास की भारी निकाली हुई है इसको परवाड़ी तक ले जाना है। इसके ऊपर छतरी भी रखी है जिससे भीगे ना। तो चलिए जी मौसम सही हो गया है और माँ ने घास की भारी भी लगा दी है पीठ पे। यहाँ से अब परवाड़ी तक ले जानी है और थोड़ी देर में मैं भी जाऊंगा घर को। अब ऐसे मौसम में टाइम का पता नहीं लगता है, दिन के साढ़े ग्यारह हो चुके हैं। आज तो बिल्कुल भी धूप नहीं आई। निकल पड़ते हैं पुराने वाले घर पे, देखते हैं आज और क्या क्या काम हो पाते हैं। ये मानसून अपने आखिरी चरण में है, इसके बाद मौसम जब ठीक हो जाएगा उसके बाद मैं भी ट्रिप पे निकल जाऊंगा। और सोच रहा हूँ कि अपने गांव में भी कुछ ऐसी जगह हैं जो आज तक मैंने वीडियो में नहीं दिखाई हैं, उनको भी आपको दिखा दूं। अब एक दादाजी मिले थे गांव के, तो उन्होंने बताया कि भाई उस चीज़ को दिखा दे, और ऐसी ऐसी जगह हैं जो मैंने भी आज तक नहीं देखी हैं। अब यहाँ पे बारिश की वजह से आज बहुत ही ज़्यादा कीचड़ हो रखी है। ये देखिए, जाएँ पर जाएँ कहाँ। अब यहाँ ठीक सामने पे जरा सा रोड के हाल देख लेते हैं, क्योंकि लोड गाड़ियों की वजह से ना ये रोड दब सी रही है और जो ये दीवार है ये नीचे खिसकती जा रही है। यहाँ से भी थोड़ा सा पत्थर गिरे हैं कुछ दिन पहले, और यहाँ से देखिए पूरा मतलब दीवार नीचे ढहने को हो रही है और कुछ पत्थर यहाँ से भी गिरे हैं, पर यहाँ से अब थोड़ा सा दिक्कत हो रही है, ये पूरी दीवार टूटने को हो रही है। यहाँ से कुछ पत्थर नीचे गिरे भी हैं, पानी आ रहा है तो पूरी दीवार को अपने साथ ले जा रहा है वो। बाकी हल्का सा यहाँ से भी टूटना शुरू हुआ है। खैर देखते हैं, अब तो मानसून जाने ही वाला है। केदारनाथ धाम है सिर्फ पैंसठ किलोमीटर, कई लोगों के कमेंट्स आते हैं। बाकी ये है मेन लैंडस्लाइड वाली जगह। अब इस साल थोड़ा सा स्थिर रहा, नहीं तो पिछले साल तक हर टाइम कुछ ना कुछ टूटता रहता था। अब जैसे यहाँ घर पे पहुंचा तो यहाँ पे रखा हुआ है कोदा एक जगह पे इकट्ठा करके। अब ये होता है कोदा, जो कि जिसको मंडवा भी बोलते हैं, और इसके आटे की रोटी बनती है, बहुत ही पौष्टिक। अभी माँ ने बताया है कि जो ये कोदा ऐसे रखा हुआ है इसको बोलते हैं कि सिजोड़ के लिए रखा हुआ है, मतलब कि उसके अंदर गर्मी की वजह से वो बीज सारे उसके अलग होते जाएंगे और फिर उसकी मंडाई करने में आसानी होगी, उसको पैरों से मानेंगे फिर। और लंच करने के बाद अब यहाँ पे माँ की तैयारी है, जो कोदा है उसकी मंडाई करने पे। अब इसको काफी दिन हो गए थे यहाँ पे रखे हुए।
जो कोदा है इस पर नई नई कोपलें आने लगी हैं, तो अब मतलब ये मारने के लिए पूरा सा रेडी है। तो इसको ऐसे पैरों से मंडाई करते हैं देखिए, और इससे ये बीज ऐसे अलग हो जाएंगे। अभी तो ये बस थोड़ा सा ही है, जिनका बहुत ज़्यादा कोदा होता है ना उनका एक बड़ा सा ढेर लगाया रहता है। और यहाँ पे दो टाइप का देखिए, ये अभी हरा है और ये पूरा मतलब पक सा गया है। इसको अगर कई दिनों तक ऐसे रखेंगे तो ये भी सेम ऐसे ही हो जाएगा जैसे ये वाला है। और अब थोड़ा सा मंडाई मैं भी कर लेता हूँ इस कोदे की। कुछ यहाँ पे रखा है, कुछ ऊपर छत में रखा है, कुछ उधर गौशाला पे रखा है। मतलब इसको पैरों से ऐसे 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 मसलना है सिर्फ, जिससे कि उसके दाने अलग हो जाएं बस। और यहाँ पे देखिए मंडाई करने के बाद ना जो दाने हैं बिल्कुल अलग होते जा रहे हैं धीरे धीरे। और हम हैं छोटे मोटे किसान, और छोटी मोटी खेती होती है तो हाथों से या पैरों से हम सारा काम कर लेते हैं, मशीन की कोई जरूरत नहीं पड़ती है। यहाँ पे जो कोदा हमने सजौण के लिए रखा हुआ था, मतलब कि अच्छे से पकने के लिए रखा हुआ था, उसकी मंडाई कर दी है। और कोदे की मंडाई के बाद कुछ ऐसा सूख जाएगा। ये कुछ दिन पहले इसकी मंडाई करी थी, इससे दाने देखो जो अलग होते जा रहे हैं धीरे धीरे। इसके बाद इसको मटलने से अलग छान देंगे तो जो कबाड़ कबाड़ है अलग हो जाएगा, दाने अलग हो जाएंगे। अब यहाँ पे जो ये बर्तन है इसको बोलते हैं मटियाणु, और इसके बीच से देखिए छेद छेद से हैं, तो कुछ चीज छानने के काम आता है। और दिन में जिस कोदे की मंडाई हमने करी थी ये सूख जाएगा, उसके बाद इसको छानेंगे इसमें डाल के, जिससे कि बीज अलग हो जाएंगे और ये पीछे का जो भी कबाड़ है वो अलग हो जाएगा। और यहाँ गांव में ना पहले से ही हाथ से ही पूरी खेती बाड़ी का काम होता है, मशीनों का यूज बिल्कुल भी नहीं होता है। हर चीज़ का जुगाड़ बना हुआ है, हर चीज़ का मतलब एक सोल्यूशन बना हुआ है कि कैसे उस काम को करना है। अब हमारा जो नया वाला घर है वो तो ज़्यादातर आप सभी लोगों ने देखा ही होगा, दीदी की वीडियो में, प्रीति की वीडियो में, मेरी वीडियोस में भी वो तो बनते हुए देखा है आपने, लेकिन इस वाले घर को मैंने ज़्यादा नहीं दिखाया है। कई लोगों के कमेंट्स आते हैं कि भाई अपने घर के अंदर दिखाओ, तो थोड़ा सा होम टूर वाला इंटरेस्ट तो बना रहता है हर किसी के मन में कि उसका घर अंदर से कैसा होगा, क्या होगा। दीपावली के टाइम पे हम सोच रहे हैं कि इस पूरे घर पे पेंट करेंगे, क्योंकि साइड साइड से जहाँ बरसात का पानी लगा होगा वहाँ पूरा काला काला सा हो गया है, शैवाल जमी हुई है, तो ये सब सफाई करनी ज़रूरी है। तो उसके बाद मैं एक दिन आपको इस पूरे घर का होम टूर करवाऊंगा कि इसमें मतलब कैसा है, घर के अंदर कैसा है। और अभी आंचल की तैयारी हो चुकी है फापन जाने की। आंचल कहाँ जा रहे हो? चक्की पे। और ये है मलखुनी, तो ये रिंगाल से बनी रहती है, तो इसमें सिलेंडर भी अच्छे से लिया जा सकता है और राशन पानी लेने के लिए भी सबसे बढ़िया है। मैं नहीं आ रहा, बाय बाय। और जो सल्टी मलखुनी है ना, वो पहाड़ों में बहुत काम आते हैं। सल्टे पे घास ले आने के, मलखुने पे ऐसे छोटा मोटा सामान आ जाता है, पीठ पे लगाने में सरल रहता है ना, मतलब कंफर्टेबल रहता है। और यहाँ घर की छत में ना तिल रखे हैं सुखाने के लिए, जो सूख चुके हैं काफी हद तक। वो देखो उनका रंग पूरा ब्राउन सा हो गया है, ये भी हरे से हैं, कुछ दिनों में सूख जाएंगे तो उसके बाद इनसे तिल निकाल देंगे। और दीपावली के टाइम पे जब बुखना बनाते हैं ना, बुखने में तिल मिलाते हैं, अखरोट मिलाते हैं, चीनी मिलाते हैं, फिर उनको खाने का तो मज़ा ही कुछ अलग रहता है। सारी चीज़ें एक अलग से टाइम पे होती हैं, फिर सबको मिला के आराम से खाते रहते हैं हम।
और माँ गौशाला से ले आई है छोटी छोटी दो ककड़ियाँ, इनको बोलते हैं छोटे छोटे बंकड़े हैं वाली बल। देखिए आवाज़ पूरे दिन भर मौसम खराब रहा और अभी थोड़ा सा आकाश नीला होने लगा है गिरिया की साइड से। बाकी माँ की श्रेणी भी तैयार हो चुकी है, कल वहीं से घास ले आएंगे शायद।
नहीं लाना है।
हाँ अच्छा, लोगों का है ये, लोगों का मांग के ले आए थे, वो वापसी करना है। और हम गिरिया जाने की तैयारी कर ही रहे थे कि आंचल भी आ चुकी है चक्की से राशन ले आके। और ठीक सामने पहाड़ी पे जो सनसेट अभी हो रहा है, इस टॉप पे हो रहा है। और जब पीक सीजन रहता है गर्मियों का, उस टाइम यहाँ पे रहता है और सर्दियों में चले जाता है यहाँ, तो फिर उसके बाद दिन तो बहुत छोटे हो जाते हैं। माँ तो मेरे साथ यहाँ पे बैठती नहीं है बाइक में, डर लगता है बोला। अब डर की बात तो है ही भाई ऐसे में। आज मेरे हिसाब से नीचे के टायर पे सही है, कम कीचड़ है, क्योंकि ऊपर वाले पे आज ज़्यादा कीचड़ महसूस हो रही है। <laughs> ये देखिए, अब यहाँ पे अगर कम ग्राउंड क्लियरेंस वाली कोई गाड़ी होगी ना, वो तो नीचे ऐसी ज़ोर से बजती है। अरे बाप रे, आज तो यहाँ और भी भयंकर हो रखा है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पीछे का टायर घुमाया मिट्टी में, माँ को डर लगने लग गया। अब शाम के टाइम पे आज मौसम थोड़ा सा सही हुआ है, तो सामने की पहाड़ियों से ना जो बादल हैं वो छटने लगे हैं और बर्फ़ से ढकी हुई चोटियाँ दिखाई दे रही हैं धीरे धीरे। और ऊपर ऊपर की जो चोटियाँ हैं ना, उनमें सूखा पड़ने लगा है, मतलब कि उनसे हरियाली गायब होने लगी है। वहाँ बहुत ठंड बढ़ गई होगी। क्या ये कैमरा है वो?
ये क्या है? कौन सा?
ये है गोप्रो। हाँ हाँ, अभी अभी वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, अभी वीडियो यूट्यूब पे जाएगी। प्रणाम भाई। क्या भाई?
पैदल कैमरा।
कैमरा लगे तो भी उड़ा कैमरा में। अब यहाँ घर पे पहुँच के ना मैंने ठीक सामने के पहाड़ों का टाइम लैप्स लगा दिया है। और टाइम लैप्स पता कैसे लगाया है, ये पूरा हेलमेट ही मैंने नीचे खोले के पास में रख दिया है। कैमरा निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस टाइम लैप्स आता रहेगा अच्छा वाला। जो हमारे डेली व्यूअर्स हैं उनमें से ही किसी का कमेंट आया था पिछली वीडियो पे कि भाई आपकी तो गाय है तो आप फिर पैकेट का दूध क्यों पी रहे हो। तो वो इसलिए कि कभी कभी दूध की खपत बढ़ जाती है घर में, तो घर पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा दूध होना ज़रूरी है। कभी कोई मेहमान आ गया अचानक से तो चाय पानी बनाने के लिए हो जाता है।